सपने वो नहीं जो नींद में आते हैं, बल्कि सपने तो वो होते हैं जो आपको नींद ना आने दें। और ऐसे ही IAS या GPSC क्लास वन ऑफिसर बनने का सपना पूरा करता है PD Gurukul. तो आइए इस वीडियो में एक नया सिलेबस का टॉपिक हम लोग देखते हैं।
अब, अब हम जो हमारा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है वो है Factor Cost। आपने हो सकता है पहली बार सुना हो, पर अब जो हमारा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है वो है Factor Cost। अब ये Factor Cost क्या होता है, तो ध्यान से समझना, ध्यान से सुनना। आज का पूरा लेक्चर जो है वो कॉन्सेप्ट के ऊपर ही है। हम लोग पहले कॉन्सेप्ट बिल्डिंग करेंगे। Economy में अगर आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं तो आप एग्जामिनेशन के क्वेश्चंस को अच्छी तरह से ट्रीट कर पाएंगे, अच्छी तरह से सॉल्व कर पाएंगे। पर अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो आप एग्जामिनेशन के क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं कर पाएंगे। ये चीज याद रखना, Economy एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको आप रट नहीं सकते हो, याद नहीं कर सकते हो, आपकी कॉन्सेप्ट क्लैरिटी ही आपको नंबर दिलवाएगी। तो इसीलिए हम लोग हर लेक्चर में कॉन्सेप्ट के ऊपर बहुत फोकस करेंगे। तो जो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है वो है concept Of Factor Cost। Factor Cost क्या होता है भैया? तो अभी तक हमने पढ़ा गुड्स और सर्विसेज। अब थोड़ा सा हम बेसिकली बात कर लेते हैं गुड्स की, यानी कि सामान की। मान लो, मान लो आप एक बिजनेसमैन हो, मान लो आप एक बिजनेसमैन हो और आपने कार की फैक्ट्री लगाकर कार का प्रोडक्शन चालू किया है। मान लो, मानने में कोई बुराई नहीं है, आप एक बिजनेसमैन हो और आपने कार की फैक्ट्री लगा दी और कार का प्रोडक्शन चालू कर दिया, है ना। तो कार को बनाने में, एक कार को बनाने में आपका कितना खर्चा आया, वो कार की क्या कहलाएगी? Factor Cost कहलाएगी। फिर से सुनना, एक कार को बनाने में आपका कितना खर्चा आया, बिजनेसमैन का कितना खर्चा आया, वो कार का क्या कहलाएगा भैया? वो कार का Factor Cost कहलाएगा। क्लियर हुई ये चीज? कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है ना? तो Factor Cost समझ में आया अपने को, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ना? अब अगेन इसको ना, इस कॉन्सेप्ट को मैं बहुत डिटेल में आपको समझाता हूं। तो जैसा कि मैंने बोला कि बेसिकली आप क्या हो, आप एक बिजनेसमैन हो और आपने कार की फैक्ट्री लगाई और जितना खर्चा एक कार बनाने में आएगा वो कार की Factor Cost कहलाएगा। क्या कहलाएगा? Factor Cost। तो इस कॉन्सेप्ट को डिटेल में समझने के लिए मैं आपको पूरी एक कहानी के साथ इस कॉन्सेप्ट को समझाता हूं। ध्यान से समझना, पूरा ध्यान आपका बोर्ड पर रहना चाहिए। पूरी कहानी के साथ मैं आपको समझाऊंगा। मान लो आप बिल्कुल नया नया बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो, मान लो आप एक बिल्कुल नया नया बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो, अब आपको बिजनेस स्टार्ट करने के लिए कुछ चीजों की रिक्वायरमेंट होगी, है ना। सबसे पहले आपको बिजनेस स्टार्ट करने के लिए कुछ इनिशियल पैसा चाहिए होगा, इनिशियल कैपिटल चाहिए होगा। चाहिए होगा नहीं चाहिए होगा? बिल्कुल चाहिए होगा। तो आप बैंक के पास जाओगे और बोलोगे भाई बैंक मुझे लोन दे दो, मुझे पैसा दे दो, मुझे बिजनेस स्टार्ट करना है, और बैंक आपको जो है बेसिकली लोन दे देगा, या आप बोल सकते हो कैपिटल दे देगा। सिंपल सी बात है ना। फिर पैसे के बाद आपको अपनी कार की फैक्ट्री लगानी है तो आपको एक जगह चाहिए होगी जहां पर आप उस फैक्ट्री को लगा दो। चाहिए होगी नहीं चाहिए होगी? बिल्कुल चाहिए होगी। आपको एक जगह चाहिए होगी जहां पर आप उस फैक्ट्री को लगा सको, तो आपको लैंड चाहिए होगी, जमीन चाहिए होगी, बिल्कुल, है ना। फिर आपको कुछ लेबर चाहिए होगी, लोग चाहिए होंगे जो काम करें आपके लिए, है ना, उस फैक्ट्री के अंदर, तो आपको लेबर चाहिए होगी। चाहिए होगी नहीं होगी? चाहिए होगी, बिल्कुल चाहिए होगी। तो बेसिकली एक बिजनेस एस्टेब्लिश करने के लिए या कुछ सामान को प्रोड्यूस करने के लिए बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है? सबसे पहले पैसा चाहिए, है ना। सबसे पहले भाई आप जाओगे बैंक के पास या किसी भी व्यक्ति के पास कि भाई मुझे लोन दे दो, वो आपको लोन दे देगा, यानी कि कैपिटल दे देगा। फिर आपको जमीन चाहिए बिजनेस स्टार्ट करने के लिए, भाई कार का प्रोडक्शन का हवा में तो करोगे नहीं ना, जमीन चाहिए तो जमीन चाहिए। फिर अकेले तो कर नहीं पाओगे, कुछ और लोग भी चाहिए होंगे, लेबर भी चाहिए होगी, है ना, तो लेबर भी चाहिए। तो बेसिकली ये क्या है? बेसिकली प्रोडक्शन करने के लिए, बेसिकली किसी भी सामान का प्रोडक्शन करने के लिए आपको जिन जिन चीजों की रिक्वायरमेंट होती है उसको आप बोलते हो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन। उसको आप बोलते हो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन। तो सबसे पहले क्या है? सबसे पहले कैपिटल यानी कि पैसा आएगा, पैसे के बाद लैंड जमीन आएगी, जमीन के बाद लेबर आएगी जो लोग काम करेंगे, और उसके बाद खुद भी तो आप काम करोगे ना। मैनेज, ये सारी चीजें मैनेज कौन करेगा? एंटरप्रेन्योर करेगा, यानी कि आप करोगे, यानी कि बिजनेसमैन, है ना। तो किसी भी चीज को या किसी भी बिजनेस को स्टैब्लिश करने के लिए या किसी भी चीज का प्रोडक्शन करने के लिए कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट्स होती हैं, उन्हीं बेसिक रिक्वायरमेंट को बोलते हैं फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन। यानी कि प्रोडक्शन करने के लिए कौन-कौन से फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल हैं, कौन-कौन सी चीजें चाहिए, ऐसी चीजों को बोला जाता है फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन। तो इस केस में क्या फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन क्या-क्या हो गए? लैंड यानी कि जमीन, लेबर यानी कि आपने जिन लोगों को काम पर रख रखा हुआ है, रिक्रूट किया हुआ है वो, कैपिटल यानी कि पैसा सबसे इंपॉर्टेंट, और एंटरप्रेन्योर यानी कि खुद आप।
तो हम लोग यहां पर बेसिकली कौन सा कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं? हम लोग पढ़ रहे हैं Factor Cost, यानी कि मान लो आपने कोई कार की फैक्ट्री लगाई, अब उस कार को बनाने में जो खर्चा आया वो कार की क्या है? Factor Cost. वो कार की क्या है भैया? Factor Cost है। अब हमने इसको कहानी से समझा कि आपको फैक्ट्री लगाने के लिए सबसे पहले पैसे की जरूरत होगी, फिर जमीन की जरूरत होगी, फिर लेबर की जरूरत होगी, और इन सब चीजों को मैनेज करने के लिए खुद आपको आपकी भी जरूरत होगी ना, मतलब आप भी करोगे ना काम। तो कोई भी प्रोडक्शन करना है, किसी भी चीज का प्रोडक्शन करना है, आपको जिन जिन चीजों की रिक्वायरमेंट होगी वो सारे लोग मिलकर क्या कहलाएंगे? फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन कहलाते हैं। तो किसी भी चीज को प्रोड्यूस करने के लिए, किसी भी चीज का प्रोडक्शन करने के लिए ये चार लोग क्या कहलाएंगी? ये चार चीजें क्या कहलाएंगी? फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन कहलाएंगी। क्लियर हुआ? किसी तरह की कोई दिक्कत तो नहीं है ना? समझ में आया? चलो, तो हम लोग Factor Cost पढ़ रहे हैं। Factor Cost में हमने क्या देखा? बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है प्रोडक्शन की? ये चार जो है ये बेसिक रिक्वायरमेंट है कोई भी सामान प्रोड्यूस करने की, चाहे वो कार हो, चाहे कल को आप किसी और चीज का बिजनेस करो, ये चार चीजें तो चाहिए चाहिए। तो ये चार चीजें क्या हो गई? फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन हो गए, है ना। अब, अब अगर क्या मैं इन चारों चीजों का खर्चा निकाल लूं, ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट बात जो अब आपके दिमाग में मैं डालने वाला हूं वो ये है, अगर क्या मैं इन चारों चीजों का खर्चा निकाल लूं और उस खर्चे को जोड़ लूं, ऐड कर लूं, तो क्या मेरे पास फाइनल जो सामान है उसका खर्चा निकल कर आ जाएगा? क्या मेरे पास फाइनल जो सामान है उसका खर्चा निकल कर आ जाएगा? फिर से सुनो मैं क्या बोल रहा हूं। क्या एक चीज बिल्कुल क्लियर हो गई? ये चार चीजें आपको चाहिए सामान प्रोड्यूस करने के लिए। एक बिजनेसमैन को ये चार चीजें चाहिए सामान को प्रोड्यूस करने के लिए। अब इन चारों चीजों का अपना एक खर्चा होगा ना, बिल्कुल होगा भाई। सबसे पहले देखते हैं बेसिकली कैपिटल। बिजनेसमैन ने लोन लिया, क्या लोन का उसको इंटरेस्ट देना होगा? बिल्कुल देना होगा। बैंक से लोन का इंटरेस्ट देना होगा? बिल्कुल देना होगा। फिर उसने जमीन ली, कार की फैक्ट्री के लिए जमीन ली, क्या जमीन से बेसिकली क्या होगा? क्या जमीन से उसको रेंट देना पड़ेगा? जमीन का उसको रेंट देना पड़ेगा? बिल्कुल देना पड़ेगा। फिर उसने लेबर हायर करी, लोग हायर किए, क्या लोगों की उसको सैलरी देनी पड़ेगी? बिल्कुल देनी पड़ेगी। और उसके बाद एंटरप्रेन्योर जो बिजनेसमैन है वो अपने लिए भी कुछ बेसिकली प्रॉफिट रखेगा नहीं रखेगा? ये पूरा काम किस लिए कर रहा है? वो प्रॉफिट के लिए कर रहा है ना, तो रखेगा नहीं रखेगा? बिल्कुल रखेगा। अब मैं आपको फिगर के हिसाब से एग्जाम्पल देता हूं।
मान लो, मान लो आप ही की बात करते हैं, आपको कार की फैक्ट्री लगानी है, मान लो आपको कार की फैक्ट्री लगानी है और जमीन का रेंट आपकी कार की जो फैक्ट्री का है वो एक महीने का 1 लाख रुपए है। एग्जाम्पल ले रहा हूं मैं, जमीन का जो रेंट है वो एक महीने का 1 लाख रुपए है। आपने जो वर्कर रखे उन सभी वर्कर्स की सैलरी मिलाकर भी मान लो 1 लाख रुपए की है। एग्जाम्पल दे रहा हूं, उन सभी वर्कर्स की सैलरी मिला, मिला लो और उस, उन सभी वर्कर्स की सैलरी जो है मिलाकर कितने की, मान लो 1 लाख रुपए की है। और आपने बेसिकली जो भी, आपने बेसिकली जो भी लोन लिया है उसका आपको इंटरेस्ट देना पड़ रहा है, वो भी महीने का मान लो 1 लाख रुपए का है, वो भी मान लो महीने का 1 लाख रुपए का है। और एक महीने में आपको आपका प्रॉफिट 1 लाख रुपए का चाहिए, मान लो एक महीने में आपको 1 लाख रुपए का आपका प्रॉफिट चाहिए। अब क्या मैं जब इन चारों चीजों को जोड़ दूंगा, ऐड कर लूंगा, तो क्या मेरे पास एक कार का खर्चा निकल कर आ गया? क्या मेरे पास एक कार का जो खर्चा है वो निकल कर आ गया? इन चारों को जोड़ लो, कितना निकल कर आया? 4 लाख निकल कर आया। कि 4 लाख उस कार का खर्चा हो गया। समझ में आया नहीं आया? फिर से ध्यान से समझो, हम यहां पर डिस्कस कर रहे हैं फैक्टर कॉस्ट का कॉन्सेप्ट कि भाई आखिर फैक्टर कॉस्ट होती क्या है। हम यहां पर डिस्कस कर रहे हैं फैक्टर कॉस्ट का कॉन्सेप्ट, यानी कि बेसिकली फैक्टर कॉस्ट होती क्या है। और मैंने आपको क्या बताया, एक बिजनेसमैन को एक सामान प्रोड्यूस करने में जितना खर्चा आता है उसको उस सामान का फैक्टर कॉस्ट बोला जाता है। और मैंने आपको बताया अगर कोई भी बिजनेस स्टार्ट करना है, मान लो अगर आपको कार का बिजनेस स्टार्ट करना है तो आपको ये चार चीजों की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, जमीन की, लोग जो आपके संग काम कर सकें, पैसे की, और आप, आपकी खुद की रिक्वायरमेंट होगी। ये चार चीजों की रिक्वायरमेंट होगी। इन चारों चीजों को क्या बोला जाता है? Factors of production. Factors of production मतलब वो चीजें जो बेसिकली प्रोडक्शन करने में, किसी सामान का प्रोडक्शन करने में इन्वॉल्व होती है, उनको क्या बोला जाता है? Factors of production. अब आपको जब इन चार चीजों की रिक्वायरमेंट होगी कार को प्रोड्यूस करने, करने के लिए, तो इन चारों चीजों का खर्चा होगा, बिल्कुल होगा। तो आपने सबसे पहले लोन लिया, उसका इंटरेस्ट मान लो 1 लाख रुपए महीने का है, और आपने जमीन ली, उसका रेंट 1 लाख रुपए महीने का है, और आपने लेबर को सैलरी दी, वो भी 1 लाख रुपए महीने की है, और आपने अपना भी प्रॉफिट 1 लाख रुपए जोड़ लिया। तो और ये सब करने के बाद आपने पूरे महीने में मान लो एक कार को प्रोड्यूस किया, मैं एग्जांपल ले रहा हूं, मान लो आपने ये सब करने के बाद पूरे महीने में एक कार को प्रोड्यूस किया, तो क्या मैं बोल सकता हूं उस कार का एक महीने का या उस कार का जो खर्चा है वो 4 लाख रुपए का है। क्यों? आपने क्या किया, उस कार में जितनी भी मेहनत डली है, जितना भी खर्चा हुआ है उस कार को बनने के लिए, वो सब जोड़ लिया, including the profit of the, of the entrepreneur, मतलब बिजनेसमैन का प्रॉफिट भी जोड़ लिया। तो क्या मैं बोल सकता हूं 4 लाख रुपए, क्या मैं बोल सकता हूं 4 लाख जो है बेसिकली ये क्या है, 4 लाख रुपए उस कार का खर्चा है, उस कार का खर्चा है।
मतलब एक कार को बनने के लिए इतने सारी चीजें लगी, उनका अपना अपना खर्चा जोड़ लिया, तो मैं क्या बोल सकता हूं, 4 लाख रुपए उस कार का खर्चा है। क्या मैं बोल सकता हूं 4 लाख रुपए उस कार की फैक्टर कॉस्ट है? क्या मैं बोल सकता हूं 4 लाख रुपए उस कार की फैक्टर कॉस्ट है? बिल्कुल बोल सकता हूं। अब आप लोगों के दिमाग में एक कुछ सवाल आ रहे होंगे, सर मान लो मैंने बिजनेस स्टार्ट किया, मतलब आपने बिजनेस स्टार्ट किया और सर मेरे पास जमीन है खुद की है तो मेरा रेंट बच जाएगा, या मान लो सर मुझे लोन नहीं देना पड़ा, मेरे पापा ने दे दिया तो बेसिकली मेरा इंटरेस्ट बच जाएगा। सब बातें हो सकती हैं। यहां पर मैं बिल्कुल जो है जनरल बात कर रहा हूं, जनरल सर्कमस्टांसेस में क्या हो सकता है, जनरल सर्कमस्टांसेस में बेसिकली क्या हो सकता है, मैं उन सब की बात कर रहा हूं, है ना। कि एक मान लो बिल्कुल नया एक सेल्फ मेड एंटरप्रेन्योर, एक सेल्फ मेड बिजनेसमैन है जिसको अपने घर से कुछ नहीं मिला, जिसके पास कोई जमीन नहीं है, जिसको अपने पिताजी का कोई सपोर्ट नहीं मिला, तब वो क्या करेगा, तब उसको पैसा लेना होगा, वो कैपिटल लेगा, उसका इंटरेस्ट भरना पड़ेगा, तब उसको जमीन किराए पे लेनी होगी, वो रेंट देगा, तब बेसिकली वो सैलरी देगा लेबर्स को और अपना प्रॉफिट भी रखेगा। मैं उस कंडीशन की बात कर रहा हूं। अच्छा, आपके दिमाग में ये और भी सवाल आ गए होंगे कि सर बेसिकली मान लो कार को बनने के लिए जो रॉ मटेरियल लगेगा वो तो आपने जोड़ा ही नहीं। हाँ, इसमें मैं बेसिकली, अ, उसमें मैंने रॉ मटेरियल नहीं जोड़ा है, क्योंकि आप एक तरीके से ये मान सकते हो कि रॉ मटेरियल को मैंने लेबर के अंदर ही इंक्लूड कर लिया है, ठीक है। हर चीज इंक्लूड होगी, बट यहां पर मैं थोड़ा सा जनरल सर्कमस्टांसेस जो है वो ले रहा हूं। तो रॉ मटेरियल को मान लो मैंने लेबर के अंदर ही इंक्लूड कर लिया, ठीक है। ऐसी बहुत सारे खर्चे आ सकते हैं कि सर बिजली का बिल, ये बिल, वो बिल, सब चीजें आ सकती हैं, बट यहां पर मैं थोड़ा वाइड सर्कमस्टांसेस ले रहा हूं, तो मिनिमम चीजें जो रिक्वायर्ड है मैं वो ले रहा हूं, है ना। तो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन का मतलब समझ में आया, इतनी चीजें तो आपको रिक्वायर्ड होंगी किसी सामान के प्रोडक्शन के लिए, किसी सामान को प्रोड्यूस करना है उसके लिए, और हर चीज की एक कॉस्ट होगी, हर चीज का एक खर्चा होगा, सभी खर्चों को जोड़ दोगे तो जो सामान आप प्रोड्यूस कर रहे हो उसका खर्चा निकल आएगा। यहां पर हमने ये किया, हमने माना एक महीने के अंदर एक फैक्ट्री एक कार को प्रोड्यूस करती है मान लो, और उसमें जो रेंट है वो इतना जा रहा है, सैलरी इतनी जा रही है, इंटरेस्ट इतना जा रहा है, प्रॉफिट इतना एंटरप्रेन्योर का है। तो बेसिकली एक, बेसिकली एक महीने के अंदर एक कार अगर प्रोड्यूस हो रही है तो 4 लाख रुपए क्या है उस कार का कॉस्ट है, या आप बोल सकते हो 4 लाख उस कार की फैक्टर कॉस्ट। तो फैक्टर कॉस्ट क्लियर हो गई बिल्कुल, किसी तरह की कोई दिक्कत तो नहीं है ना। फैक्टर कॉस्ट आपकी बिल्कुल क्लियर हो गई है ना। तो फैक्टर कॉस्ट समझ में आ गया अपन को, ठीक है। आपने एक कार बनाई और आपकी कार की फैक्टर कॉस्ट निकल कर आ रही है 4 लाख रुपए, है ना। आपके कार की फैक्टर कॉस्ट निकल कर आ रही है कितनी भाई, 4 लाख रुपए।
तो फैक्टर कॉस्ट का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। अगर आपको किसी भी चीज का फैक्टर कॉस्ट निकालना है तो उसके अंदर जो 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 चीजें लगी हैं, उस चीज को बनाने के अंदर जो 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 चीजें लगी हैं उनका खर्चा आप जोड़ लोगे और सबको ऐड कर लोगे, बेसिकली खर्चा पूरा ऐड कर लोगे तो आपको फैक्टर कॉस्ट मिल जाएगी। यहां पर एक चीज आप याद रखना, इस फैक्टर कॉस्ट के अंदर आपका प्रॉफिट भी इन्वॉल्व है, है ना। ये मैंने प्रॉफिट जोड़ा है ना, फैक्टर कॉस्ट के अंदर जो बिजनेसमैन है उसका प्रॉफिट इन्वॉल्व होता है, उसका प्रॉफिट भी जो है वो ऐड होता है, है ना। चलो क्लियर हुआ।